मेरे चैनल के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Voter card के बारे में। अगर आपका एज 18 साल हो चुका है और आप अपना Voter card बनाने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक आपको देखना है, कोई भी स्टेप को मिस नहीं करना है और अपने आवेदन जो Voter card का है उसको सक्सेसफुली सबमिट करना है वीडियो को देखकर। तो अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को Subscribe करें। तो इस वीडियो में आपको पूरा ए टू जेड चीज़ बताया जाएगा, तो वीडियो को आराम से सावधानी से देखें, कोई भी स्टेप को मिस ना करें। तो Voter card बनाने के लिए आपका एज 18 साल होना चाहिए और कुछ डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी और एक फॉर्म होता है एज डिक्लेरेशन का, वो फॉर्म आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उसको वहाँ से डाउनलोड करके और उसको कैसे फिल करना वो भी बताया जाएगा। तो पूरा स्टेप को आप पूरा देखें। तो चलिए अब चलते हैं हम लोग मोबाइल स्क्रीन में और वहाँ पर आपको बताते हैं कि क्या क्या आपको करना है, कौन सा ऐप आपको डाउनलोड करना है, कैसे अप्लाई करना है। आप इसको पीसी से भी अप्लाई कर सकते हैं और आप मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो फिलहाल हम लोग मोबाइल ऐप के बारे में सीख रहे हैं, तो यहाँ से हम आपको मोबाइल ऐप के बारे में बताएंगे कि उसमें आप कैसे कर सकते हैं। पीसी के लिए कोई नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तो इस वीडियो में हम लोग मोबाइल ऐप में सीखेंगे कि कैसे आप Voter card apply कर सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं हम लोग मोबाइल स्क्रीन में।
तो फाइनली हम लोग आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। अब यहाँ पे आपको अपना प्ले स्टोर खोल लेना है, तो मैं अपना प्ले स्टोर खोल लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको वोटर हेल्प लिख के सर्च करना है। उसके बाद इस ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है और अगर आपका पहले से इंस्टॉल है तो आपको सिंपली ओपन कर लेना है। तो मैं फटाक के इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल होने के बाद ऐप को ओपन कर लें। अब यहाँ पे नीचे में जो एग्री वाला है उसमें टिक करके और नेक्स्ट पर क्लिक करें। इसके बाद आपका जो मनचाहा लैंग्वेज हो जिसमें आप समझ पाए उसको सिलेक्ट करके गेट स्टार्टेड में दबाना। तो मैं इंग्लिश दबा के कर लेता हूँ। आप यहीं पे वोटर रजिस्ट्रेशन में दबा के जा सकते हैं, नहीं तो नीचे में जो तीन लाइन है उसको दबाना है। उसके बाद न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन फॉर्म में जाना है, सिक्स नंबर वाला में। अब यहाँ पे अगर आपका पहले से रजिस्टर नहीं है तो आपको यहाँ पे नया अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको नीचे में जो ऑप्शन है न्यू यूज़र का, उसमें आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे कैसे आपको करना है। तो यहाँ पे आप न्यू यूज़र जो दिख रहा है इस पर आप क्लिक कर लें। उसके बाद यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालेंगे। उसके बाद आपको एक पासवर्ड बनाने बोलेगा, उस पासवर्ड को आपको डाल के सेव कर लेना है और आपका अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। तो मेरा अकाउंट पहले से बना हुआ है तो मैं सिंपली लॉगिन कर लेता हूँ। तो चलिए मैं लॉगिन करके आपको बताता हूँ कि आगे क्या करना है। सो तो मैंने लॉगिन सक्सेसफुली कर लिया। अब आपको यहाँ पे तीन लाइन पे दबाना है।
और न्यू वोटर वाला ऑप्शन में जाना है सिक्स नंबर फॉर्म में। उसके बाद आपको यहाँ पे लेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद yes I am applying for the first time पे सेलेक्ट करके आपको नेक्स्ट पे दबाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। अभी मैं झारखंड है मेरा तो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो आपका विधानसभा हो वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और डॉक्यूमेंट्स पर आपको आधार कार्ड या पैन कार्ड किसी चीज़ को भी आप डाल सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस भी। तो आधार कार्ड ही डालना बेहतर रहता है क्योंकि आधार कार्ड सबके पास अवेलेबल रहता है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपलोड पे दबाना है और आपके आधार कार्ड का जेरोक्स कर लेना है और उसमें आपको साइन करके और यहाँ पे अपलोड करना है। तो अपलोड दबाने के बाद आपको कैमरा वाला ऑप्शन में जाना है और जो भी आपका आधार कार्ड का रहेगा जेरोक्स जिसमें आप साइन किए हो उसको खींच के अपलोड कर लेना है। तो मैं अपना सारा डिटेल फिल करके नेक्स्ट दबा लेता हूँ। अब यहाँ पे अपलोड पिक्चर दबा के आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है जो आप Voter card में डालना चाहते हैं, और एक अच्छा फ़ोटो रहना चाहिए जिसमें बैकग्राउंड एक कलर का हो। उसके बाद यहाँ पे जेंडर में आप अपने अनुसार चूज कर लें। यहाँ पे नेम पर आपको अपना नाम डालना है, नीचे में रीजनल नेम जहाँ वहाँ हिंदी में ऑटोमेटिक हो जाएगा। उसके बाद सर नेम आपका अपना लास्ट नेम डालना है, फिर उसका रीजनल में हिंदी में चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड डालना है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप नीचे वाला ऑप्शन में टिक कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, आप अपना रिलेटिव का भी मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। उसके बाद थोड़ा नीचे आके यहाँ पे आपको अपने अप्लीकेंट आईडी में जो ईमेल आईडी है वहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और उसके बाद रिलेटिव ईमेल आईडी में आप अपना रिलेटिव ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा पेज को और आपको नीचे करना है। उसके बाद अगर आपके किसी तरह का प्रॉब्लम है आपके शरीर में, डिसेबिलिटीज है, तो नीचे में दिए गए किसी एक ऑप्शन को आप चूज करके उसके बाद सारे डिटेल को फिल करके आप नेक्स्ट कर सकते हैं। चलिए मैं सारा डिटेल को फिल करके नेक्स्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने किसी एक फैमिली का इपिक नंबर देना पड़ेगा जिनका Voter card पहले से बना हो। तो यहाँ पे आप अपने फादर, मदर या वाइफ का भी दे सकते हैं, या फिर आपका मतलब आप मतलब कोई ऑर्फिन है तो आप नीचे वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करके उनका इपिक नंबर दे सकते हैं। उसके बाद आपको पेज को थोड़ा सा नीचे ले जाना है। यहाँ पे इपिक नंबर डालने के बाद उनका नाम डालना है। उसके बाद रीजनल में ऑटोमेटिक उनका हिंदी हो जाएगा। उसके बाद लास्ट नेम में उनका नाम डालना है, फिर वो हिंदी में ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। और इतना डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं फटाफट डिटेल डाल के नेक्स्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको होम एड्रेस में आपको अपना होम नंबर डालना है या अपार्टमेंट नंबर हो तो वो डालना है। यहाँ पे पूरा पेज को आप बढ़िया से देखें और आपका जो डिटेल है विलेज के जगह पे विलेज, आपका जो मोहल्ला के जगह पे मोहल्ला डालें और हिंदी में ये ऑटोमेटिक चेंज कर लेता है। और अगर हिंदी में कुछ गलत लिखता है तो आप मोबाइल का जो कीबोर्ड होता है उससे आप हिंदी लिख सकते हैं और विलेज की जगह पे विलेज आपको डालना है और पोस्ट ऑफिस की जगह पे पोस्ट ऑफिस, ये ऑटोमेटिकली हिंदी कर लेता है तो हिंदी में टेंशन नहीं रहता। लेकिन कभी काल अगर हिंदी में दिक्कत कर दे तो आप अपना कीबोर्ड से मिटा के उसको फिर से लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप अपना जो प्रूफ ऑफ एड्रेस रहता है वहाँ पे आपको टिक करना है और यहाँ पे आप आधार कार्ड सेलेक्ट कर ले, सबसे बेस्ट रहता है। तो मैं अपना सारा डिटेल फिल कर लेता हूँ और आपको नेक्स्ट ले जाता हूँ। और यहाँ पे नीचे में एक अपलोड डॉक्यूमेंट्स है, तो वहाँ पे आप आधार कार्ड का सेल्फ अटेस्टेड करके और आपको खींच के अपलोड कर लेना है। तो मैं नेक्स्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे स्टेट में स्टेट, डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट, विलेज में विलेज, और जहाँ पे 18 प्लस लिखा हुआ वहाँ पे आप सिंपली अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दें, क्योंकि आप उतने ही दिन से वहाँ पे रह रहे हैं तो यही चीज़ लिखना रहता है। और नीचे वाला जो जगह है उसको खाली छोड़ दे और थोड़ा सा पेज को आपको नीचे ले जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो 18 साल का नीचे वाला ऑप्शन है उसको खाली छोड़ना है और यहाँ पे प्लेस ऑफ अप्लीकेंट में अपना विलेज का नाम लिख के आपको डन दबा लेना है। तो मैं डन दबा लेता हूँ सारा चीज़ फिल करके। उसके बाद आपका पूरा डिटेल दिख जाएगा, तो आप पूरा डिटेल को मिला लें और सब डिटेल मिलाने के बाद आपको जब लगे सारा डिटेल आपका सही फिल हुआ है, उसके बाद आप पेज को नीचे करते जाएं। उसके बाद नीचे में आपको डन का बटन दिख रहा होगा जो अभी ब्लर है, उसको आप डन दबा दें। जैसे आप डन दबाइएगा उसके बाद आपको अपना रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। उस रेफरेंस नंबर को आपको नोट डाउन कर लेना है या फिर उसको स्क्रीनशॉट खींच के रख लेना है। तो मैं फिलहाल अभी स्क्रीनशॉट खींच के इसको रख लेता हूँ। उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि इसको आप कैसे मतलब चेक कर सकते हैं कि आपका Voter card बना या नहीं बना। सो तो चलिए अब होम स्क्रीन में वापस आ जाइए। उसके बाद आपको तीन लाइन में दबाने के बाद यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस में जाना है। उसके बाद अप्लाइड फॉर्म में जाना है। तो यहाँ पे आपको अपना जो नंबर है वो दिख जाएगा और उसके बाद इसको छूते ही और उसके बाद ट्रैक स्टेटस में क्लिक करना है तो आपको दिख जाएगा। तभी मेरा नहीं दिख रहा, पता नहीं क्यों। बस इसको करने से आप अपना जो भी Voter card apply किए हैं उसका आपको पता चल जाएगा कि अप्लाई हुआ कि नहीं हुआ, कि क्या हुआ। सो तो इस तरीके से आप अपना Voter card apply कर सकते हैं और उसको चेक भी कर सकते हैं।
आशा करता हूं कि वीडियो में बताए गए सारे स्टेप आपको समझ में आया होगा और आप अपना Voter card सक्सेसफुली अप्लाई कर पाए होंगे। तो हमारे Channel में अगर आप नए हैं तो हमारे Channel को Subscribe करें, शेयर करें, लाइक करें और हमारे Channel के ग्रोथ में हमारी मदद करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।